नमस्कार साथियों जैबीम अमबेटकर नामा के 55वे एपिसोड में आप सबका स्वागत है इस एपिसोड में हम बात करेंगे डॉक्टर अमबेटकर ने जो गवर्नर जनरल थे उसमें वाइस राय वावेल लॉड वावेल उनको एक पत्र लिखाता तीन माई उनिस्सोच्यानिस को और इसका प्रिष्ट भूमी यह है कि कैबिनेट मिशन के दिल्ली में मीटिंग हो चुकी थी डॉक्टर अमबेटकर शिडूल कास्ट फरडरेशन की तरफ से ग्यापन दे चुके थे इंटर्व्यू उनका हो चुका था लॉड वावेल के साथ भी एक मीटिंग हो चुकी थी है कैबिनेट मिशन के साथ इसके बाद अप्रिल के अंत में शिमला में एक मीटिंग भी और उस मीटिंग में हिंदू और मुस्लिम नेताओं कॉंगरेश को तो बुलाया गया लेकिन शिडूल कास्ट के किसी भी प्रतिनीती को नहीं बुलाया गया तो इसी के बारे में एक तरह का ये प्रतिरूद पत्र के रूप में इसको समझा जाना चाहिए तो वो पत्र लिखते हैं कि प्रिये लॉर्ड वाविल के कैमनेट मिशन की ओड़ से शिमला में आयो इता अपने सम्मेलन में अनुसुचित जाती कि प्रतिनी को नहीं आमंत्रित किये जाने की भूलने अनुसूचते जात्यों के मस्तिस्क में कई आशंकाय पैदा कर दी है जुकि इस्तिति संवेदनशील है इसलिए मैं आपको उनकी पर्तिक्रियाओं सभावित प्रतिक्रियाओं से अवगत कराना चाहता हूं कि फिर आगे लिखते हैं कि ऐसी प्रतिनेदी को नहीं पुलाया गिए अश्री लुकास्ट के प्रतिनेदी को इसके कई सपस्टी करन दिये जा सकते हैं कई सचीती जातिय舍 की जो मांगे हैं उन्हें अन्य दलो से सहमती की जरूरत नहीं है क्यों को अलने तलवसी की सामति क्यान सकता नहीं है या और यह मूलता जो तीन जो मांगे हैं उस पे यह तो लागू होता है यह पहला प्रथक निरवाचन शित्र दूसरा केंद्रिय कारेपालिका में समचित परतिन हितूर और तीसरा भारश के सम्विधान में अनशुचित ज एक सामान सिध्धान के रूप में विविन दलों से वचनवद्धा उसे एक शबत पत्र लिल गया जाए कि भाईथ जो संभिधान बनेगा उसमें अनुसूची जाती के हितों की रक्षा की जाए फिर लिखते हैं कि अनुसूची जाती की मांगों के लिए अन्यदलों की सहमती अप्यक्षित नहीं है कि जैसा कि पाँच अपरील को जो मैंने साक्षातकार दिया था उसमें बहुती सशक्त तरीके से इस बात को हमें रखा था एक बहुत संक्यक समुदाय द्वारा निर्वाजन शेत्र की मांग जैसा हिब पंजाव उत्तरपश्यम प्रांत सिंद और बेंगल की मुसलमानों के मामले में है कि वहाँ मुसलमान बहु संख्यक है फिर भी वो एक अलग निर्वाचन छेत्र की मांग कर रहे हैं और यहीं उनकी जो मांग है हमारी मांग का अधार है हमारे अस्परिश्यों के लिए अलग निर्वाचन छेत्र का अधार है बहुत संख्यक समुदाय द्वारा यदि अलग निर्वाचन छेत्र की मांग की जाती है तो उसके लिए अलफ संख्यक समुदाय की सहमती जरूरी है, अवर्श्यक होती है किन्तु अलब संख्यक समदाय द्वारा अलग निर्वाचन शेत्र की मान में बहु संख्यक समदाय की इक्षा पर निर्वर नहीं हो सकती है बहु संख्यक समदाय की इक्षा पर निर्वर नहीं हो सकती है के निर्वाचन्छेत्र अलग जो निर्वाचन्छेत्र है उसका क्या पर्पस है इस पर्पस को कशिया करते है उसका dieta कना करना होता है कि उसमें जो अल्ब संक्या के उनके हीतों की हत्या न हो जाए इसलिए पहुर संगि जो मेजरिटी है उससे मेजरिटी को सुरक्षा प्रदान करना यहीं उदेश कोटाइशी का एक तंत्र हो अलग निरवाचन अपनाई इसलिए निर्वाचन छेत्र संयुक्त हो या अलग हो प्रिथक हो या सबाल अलपसंख्य को पर छोड़ देना चाहिए ताकि अलपसंख्य किस बात को समझ सके कि उनके हित क्या है उनके हित क्या है क्या अच्छा है उनके हित में क्या बुरा है बहुत संक्याक इस मामले में कुछ नहीं कर सकते और उन्हें वास्तव में अलब संक्य को के निर्णय को स्विकार कर लेना चाहिए इसके अनुपालन में इसको मानने में हिंदू के पास कहने के लिए अगी कुछ नहीं है कि अनुसुची जातियों को अलग निर्वाचन छेत्र मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए इसके आगे व्याख्या करते हैं कहते हैं कि अलग निर्वाचन छेत्र की मांग किसी अन्य समुदायेग पर विपरीत परभाव नहीं डालती है यहां तब कि हिंदूओं पर भी नहीं डालती है इसलिए यह मांग सबको स्विकार होना चाहिए कि हिंदूओं को किया दिया राय है कि अनुसुची जातियां हिंदू हैं इसलिए उन्हें अलग निर्वाचन छेत्र नहीं मिलना चाहिए कि मूल रूप से यह एक धर्मवादी सोच है और यह आवस्यक मुद्दा नहीं है कि जो अलग निर्वाचन छेत्र की जो मान है वो अलब संक्यकों के लिए एक सुरख्षा तंत्र है और इसका धर्म से कोई लेना देना नहीं है इंग्लो इंडियन्स और इंडियन क्रिस्चन का उधारन देते हुए उन्हें लिखा कि इंग्लो इंडियन और इंडियन क्रिस्चन के मामले में दिखे जा सकते हैं यूँकि जो एक ही धर्म को मानते हैं लेकिन उनके निगवाचन शेत्र अलग अलग हैं ये प्रमान नों दिया फिर आगे लिखते हैं कि यदि कैमरेट मिशन इन तथ्यों तथा तरकों विचार करे तो इसमें कुछ भी और सवहाविक नहीं है कि अनुसूचित जातियों की राय स्विकार कर लिजाएं और इसके लिए हिंदूओं की सामति की कोई जरूरत नहीं है इस मामले में पूरी तरह कैमिनेट को कैमिनेट मिशन को निर्णाय करना है विशेज कर तब जवकी यह सिद्ध हो चुका है कि संयुक्त निर्वाचन शेत्रों ने अनुसूचित जातियों की मान को मजाख बना दिया है मौकरी बना दिया है उनके उदेश्य को दूसरा जो इंपॉर्टन बात वो व्याक्षा करते हैं कहते हैं कि अनुसूचित जातियों की मान दूसरी मांग है कि अंतरिम सरकार में उनका प्रतिनितव मुस्लिम समुदाय को दिये गए प्रतिनितव के कम से कम आधा होना चाहिए 50% होना चाहिए कि और इसें ऐसी मांग है कि जिससे हिंदूओं से साहमती लेने की कोई जरूरत नहीं है अनुसुचित चातियों की संख्या और उनका जो विक्नेसेज हैं वो देखते हुए उनको अन्य विक्सित समधाय के बराबर लाने के लिए वे क्या प्रयास करते हैं यह देखते हुए केमरेट मिशन को निरनाय लेना है कि केंद्रिये कारेबालिका में अनुसुचित जातियों को कितना प्रतियों दिया जाना चाहिए कि आपको याद होगा कि मैंने पिछले संबेलन के दवरान यह प्रश्ण उठाया था और आप अनोसुचित जातियों को दो सीट देने के लिए तैयार थे जो मुसलमानों से थोड़ा सा कम था तो दो मांग कारिबालिका और अलगनी रवाचंचे कारिबालिका में प्रदीत तीसरी बात जो है वो कहते हैं कि तीसरी मांग कोई नहीं मांग नहीं है इसमें आपकी उस राय को दोराया गया है जो आपने 15 अगस्त 1944 को गांधी को पत्र लिखकर जाहिर किया था कि उत्त पत्र के पत्र के पारा पांच में आपने लिखा था और वो पूरा कोट करते हैं बेट कर लॉड वोवल के पूरे बात को कोट करते हैं कि इन पर इस लॉड वोवल ने गांधी को लिखा था कि इन पर इस्तितियों में यह स्पस्ठ है कि आपने जो आधार सुधाया है उस पर विचार करने से किसी उद्रश की प्राप्ती नहीं होगी। यदि हिंदू, मुस्लीम और अन्य महपून अलवसंकेक समधाओं के नेता अंतरिम सरकार में सयोग करने और वर्तमान समिधान के अंतरगत कारने के एकशुक हों तो मेरा विश्वास है कि इस समंध में अच्छी प्राप्ती हो सकती। ऐसी अंतरिम सरकार की सफलता के लिए इसके गठन से पहले सरकार के गठन से पहले सिधानतों के समध में हिंदू और मुस्लिम तता सभी महपून तत्वों के बीच समझाओता होना चाहिए एक किस तरीके से समिधान बनाया जाएगा। यह लौड वावल ने गांधी को पत्र में यह जिक्र किया था। इसी का उल्ले के आम बेटकर ने किया है। और इसका उल्ले करते हूँ लिखते हैं कि आपने जिस सिधानत का उल्ले किया है वह महामहीम की सरकार द्वारा बनाया गया प्रतीत होता है। और इसलिए कैवनेट मिशन को इस जो वक्तब है इसका बात्यकारी होना चाहिए। पाइंडिंग इसमें होना चाहिए। इसमें कोई हेर फेर बदल नहीं होना चाहिए। इस सिधानत को जो कि अनुसची जात्यों त्वारा की गई मांगे हैं लागू करने के लिए मिशन को दलों की सामती लेना आविश्यक नहीं लगता। यदि अनुमत्य फिर आगे लिखते हैं यदि अनुमत्य हो तो मैं बताना चाहूँगा कि यह निश्गर्ज निकालने के प्रयात आधार हैं कि मिशन यह नहीं सुचता कि अनुसची जात्यों के मांग पर निर्नाय लेने से पहले हिंदूओं की सामती लेना आवश्यक है। और इसलिए अनुसची जात्यों को सिंब्ला संविलन में आमंत्रित नहीं किया गया। इसका आशर यह हैं कि हम लोग इमान के चलते हैं कि हमारी जो मांगे हैं वो मान ली जाएंगी और इसलिए आपने हमें शिंब्ला में नहीं बुलाया। यह एक लॉजिक है। दूसरा क दिमाग में आने वाला के वाल यही एक अकेला स्पस्टी करण नहीं है। जिसका अन्य स्पस्टी करण संभाव है कि कविनेट मिशन अंत्रिम समिधान के गठन के लिए कॉंग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच समझोते को मंजूरी दे और उसमें शिडूल कास जो अनुसु प्रयाब तंद्र माने जाने के रूप में छोड़ दे कि उसमें बेसित बात यह है कि को कह रहे है कि ऐसा नहों कोई खेल हो जाए और हिंदू-मुसलिम के पीछ सम्झावता हो जाए और जो श्रूल कास्ट है वो इकनोर्ट हो जाए और साइड लाइन हो जाए इसलिए शंक मिशन दूसरी योजना अपनाता है तो मैं समझता हूँ कि आने वाले परनामों के लिए पुनता ब्रिटिर्श हुकूमत जिम्यदार होगी और मैं इसकी सूचना आपको पहले दे रहा हूँ यह पत्र मैं अनुसरी चाहतियों के प्रतिनीदी के हैसियत से लिख रहा हूँ और आपसे यह आशा होगी कि आप इसे अपने सहीयोगियों के पास भेज दें मतलब के लोगों के पास और विटिर्श हुकूमत को भेज दें मेरा बिरोध पत्र आपका भीम राव अम्बेट कर अपनी मांगों पर अड़े हुए हैं कई चिठिया लिख रहे हैं इसके बाद उन्होंने कैबनेट मिशन के एक सरदस्य को चिठिया गया और बहुत सारी मांगें नहीं माने गई तो क्यों नहीं माने गई उस पर अम्बेट कर क्या प्रतिरोध कर रहे थे यह तिथी वार लब क्रोलोजिकल यह जानना जरूरी है आप सुनिये पूरा सुनाइए और लोगों को शेयर भी किजिए शुविया साथ हुचाएब लिए